आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, धान के खेतों में एजोला के साथ पाया जाने वाला नाइट्रोजन स्थिरीकारक सूक्ष्म जीव है। तो दोस्तों, हमसे प्रश्न में पूछा गया है कि धान के साथ एजोला, धान के खेतों में एजोला के साथ कौन सा नाइट्रोजन स्थिरीकारक सूक्ष्मजीव पाया जाता है? तो दोस्तों, जो धान के खेत होते हैं, किसके खेत होते हैं? धान के खेत, उनमें एजोला के साथ, किसके साथ? एजोला के साथ, ठीक है, एजोला के साथ किस, कौन सा सूक्ष्मजीव पाया जाता है? एनाबिना पाया जाता है, ठीक है, एनाबिना सूक्ष्मजीव पाया जाता है। और जब एजोला के साथ एनाबिना धान के खेतों में अगर हम उगाते हैं तो उससे जो उपज होती है वह 50% तक बढ़ जाती है। कितनी बढ़ जाती है? 50% तक उपज बढ़ जाती है। और एजोला और एनाबिना दोनों जो है यह क्या है? नील हरित शैवाल हैं। क्या है? नील हरित शैवाल, ठीक, यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी है। तो दोस्तों, हमें यहाँ पर निम्नलिखित चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें पहला दिया गया है फ्रेंकिया, दूसरा है स्पाइरुलिना, तीसरा है टोलिपोथ्रिक्स और चौथा और आखिरी विकल्प है एनाबिना। तो दोस्तों, अगर हम पहले विकल्प की बात करें फ्रेंकिया, तो दोस्तों फ्रेंकिया जो है यह एक एक्टिनोमाइसिटीज है। क्या है? एक्टिनोमाइसिटीज, ठीक। और यह एक्टिनोमाइसिटीज जो होता है यह लेग्यूम पादपों की जड़ों में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? जो लेग्यूम पादप होते हैं उनकी जड़ में पाया जाता है, परंतु इसे एजोला के साथ चावल के खेतों में या धान के खेतों में नहीं उगाया जाता है, अतः यह विकल्प हमारा गलत है। दूसरा है स्पाइरुलिना। तो दोस्तों स्पाइरुलिना एक नील हरित शैवाल है। क्या है? नील हरित शैवाल है, परंतु इसे भी नाइट, यह भी नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करता है, परंतु इसे धान के खेतों में एजोला के साथ नहीं उगाया जाता है। और तीसरा है टोलिपोथ्रिक्स। तो दोस्तों टोलिपोथ्रिक्स जो है इसे भी एजोला के साथ नहीं उगाया जाता है। और सबसे चौथा और आखिरी विकल्प है एनाबिना। तो दोस्तों जो एनाबिना होती है इसे एजोला के साथ किसके साथ? एजोला के साथ धान के खेतों में उगाने पर उपज 50 प्रतिशत तक बढ़ जाती है। ठीक, तो दोस्तों हमें यहाँ पर प्रश्न दिया गया था कि धान के खेतों में एजोला के साथ पाया जाने वाला नाइट्रोजन स्थिरीकारक सूक्ष्म जीव है। तो दोस्तों जो एनाबीना होता है वह एजोला के साथ धान के खेतों में उगाया जाता है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि उपरोक्त चारों विकल्पों में से जो चौथा विकल्प है वो हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।